तो Rahul Gandhi जी के बयान अभी Kheer Bhawani मंदिर गए, आपने 2017 में भी देखा था, इन्होंने बहुत मंदिरों के दर्शन किए थे, सोमनाथ तक गए थे, सोमनाथ के बाद। लेकिन अब देश की जनता जान चुकी है कि ये भेड़िए हैं, ये खाल पहने हुए हैं और ये भारत के हिंदुओं के साथ इनका कोई लेना देना नहीं है। तो आज वो गए थे Kheer Bhawani मंदिर, जहाँ पर उन्होंने दूध का जलाभिषेक किया है। उनकी बहन भी नौटंकी आजकल पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर कर रही हैं, आकर के कभी वो रुद्राक्ष बांधती हैं, कभी कुछ बांधती हैं। लेकिन बड़ी अजीब बात है, इतनी प्रेम आपको अगर हिंदुओं से है तो सीए का जब प्रोटेस्ट हो रहा था, जब बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, अभी अभी पाकिस्तान की दुर्घटना कल ही आपने देखी है जिसमें हिंदू मंदिरों को तोड़ा गया है। आज बांग्लादेश में आपने परसों परसों घटना सुनी कि बांग्लादेश में हिंदू मंदिरों को तोड़ा गया। वहां का हिंदू अगर भारत में जब आना चाहता है तो आप क्या कहते हो साहब कि सीए का प्रोटेस्ट करेंगे। आप एक भी ऐसे व्यक्ति के घर नहीं गए, आप सीए के प्रोटेस्टर के साथ आपकी बहन बैठी हुई थी, मणिशंकर अय्यर कह रहे थे बाहर निकलो, sonia gandhi कह रही थी हिंसा करो, और उसी का नतीजा आया फरवरी 2021 के समय 20 में जब बम्पर दंगे हुए थे पूरे क्या नाम है दिल्ली के अंदर, वो दंगे भी तो आप ही ने कराए, वो किसके खाते में जाएंगे आप बताइए। योगी के प्रदेश को दंगा प्रदेश बनाना चाहते थे और उसमें जो इंस्ट्रक्शन आ रहे थे वो उधमपुर जाधवपुर यूनिवर्सिटी के थे, साथ में जेएनयू के लोग थे, अलीगढ़ के थे, जामिया मिलिया के लोग थे। जो लड़के लड़कियां नई उम्र के थे वो इंग्लिश में इंस्ट्रक्शन दे रहे थे, प्लीज गो there here, ये क्या हो रहा था। और इस पूरे के पूरे सैंतीस जिलों में दंगे को रोकने का जो सबसे अद्भुत काम किया वो Yogi Adityanath जी की सरकार ने किया। समाजवादी पार्टी हुई और क्या नाम है आपके Rahul Gandhi जी हुए, उन्हें तो लड़कियां छेड़ने से ही मतलब नहीं आता है, ठीक है, क्योंकि वो लोग लड़कियां छेड़ने नहीं जाते, वो लड़कियां छेड़ने जाते होंगे। बावन साल तक शादी नहीं की तो उन्हीं की हरकतें ऐसी होंगी, बाकी लोगों की तो हरकतें ऐसी नहीं हो सकती हैं, ठीक है। और उनकी पार्टी में लोग आरोप भी ऐसे लगाते हैं। आपने ध्यान दिया नगमा का किसने किया था चीरहरण? आपको पता है कि नगमा लड़ने आई थी चुनाव उत्तर प्रदेश में, उन्हीं की पार्टी में प्रियंका चतुर्वेदी हुआ करती थी, उनका चीरहरण किसने किया था? उन्हीं की पार्टी के एक मुस्लिम कार्यकर्ता ने किया था, जिसको उन्होंने नहीं हटाया तो शिवसेना में चली गई। तो ये Congress पार्टी का इतिहास रहा। तंदूर कांड आपने उन्नीस सौ इक्यानवे में सुना होगा, जिसमें ममता शर्मा को तंदूर में डाल के जला दिया गया था। तो Congress पार्टी का रिजीम रहा है कि वो महिलाओं का शोषण करते हैं, चाहे वो बाहर की महिला हो चाहे अपने घर की महिला हो, और इसीलिए वो तड़प रहे हैं। तो Rahul Gandhi जी का जो सोचने का तरीका है, चूंकि वो चाइना से पैसा लेते हैं, भाई आपने ध्यान दिया होगा कि मीडिया रिपोर्ट आई थी, राजीव गांधी फाउंडेशन बनाया गया, उसके माध्यम से उन्होंने चाइना से बातचीत की और चाइना उन्हें पैसे देता है, इसलिए वो चाइना के लिए बोलते हैं। जब भूटान में हमारी सेना और चाइना की सेना आमने सामने थी तो चाइना एम्बेसी कौन गया था? मैं तो नहीं गया था, ना किसी अन्य दल के लोग गए थे, सिर्फ Rahul Gandhi जी गए। और मजे की बात ही, उनका जो IT cell उसमें एक महिला देखती थी, उन्होंने कहा साहब ऐसा नहीं है, वो तो नहीं गए। फिर उन्होंने अपने ही लोगों को शर्मसार किया। अपने लोगों को शर्मसार कैसे किया? उन्होंने खुद ट्वीट करके कहा कि हाँ मैं क्या नाम है चाइना की एम्बेसी में गया था। कितनी मतलब ऑड होने वाली स्थिति है कि अपने कार्यकर्ता को आप झूठा बना देते हो दो मिनट के अंदर, और वहां गए तो क्या बात किया आपने? इसका मतलब आपने ऐसी बातें की हैं कि कुल मिलाकर के देश को तोड़ा जाए। आपने उनसे कहा कि हम सारी सामान को लीक करेंगे, हम भारत के योजनाओं को लीक करेंगे। आप आते हो और सदन में बात नहीं करते हो, भाग जाते हो। अगर आपको इतनी ही चिंता किसानों की थी, इतनी ही चिंता नौजवानों की है, इतनी ही चिंता आपको बाढ़ की है, इतनी ही चिंता आपको अन्य चीज़ों की है, तो आपको सदन में बहस करनी चाहिए, भागना नहीं चाहिए। सरकार करिए, हम बहस करने के लिए तैयार हैं, चाहे वो पेगासस का मामला हो, अश्विनी वैष्णव जी उस पर ऑलरेडी बोल चुके हैं, एनएसओ ने इस पर बयान दे दिया है कि हमने सारे काम किए। पेगासस पे कल मेरा एक डिबेट हुआ था, मैंने उसमें बहुत अच्छी विस्तार से उस बात को बताया है। तो पेगासस का मामला हो, चाहे वो किसानों का मामला हो, चाहे वो महंगाई का मामला हो, आप सदन में चर्चा करिए, सड़क पे चर्चाएं नहीं होती है। सड़क पे चर्चा गुंडे लोग करते हैं, मवाली लोग करते हैं। इस देश में संविधान से देश चलता है और बत्तीस विधेयक हैं जो देश में अमूल चूक परिवर्तन करने वाले हैं। क्योंकि कोरोना काल की वजह से बहुत से काम नहीं हो पाए, उनको पूरा करने के लिए बत्तीस विधेयक पारित कराने थे, जिसको लेके वो बार बार अड़ंगा कर रहे हैं, क्योंकि उनका कुछ है ही नहीं है। वो मूलभूत बातों पे बात करना ही नहीं चाहते हैं, इसलिए वो भागते हैं। और ये Rahul Gandhi जी हैं, मैं चाहता हूँ भगवान उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दें Congress पार्टी का, ताकि bhartiya janta party का भला होता रहे, देश एक मजबूत स्थिति में खड़ा रहे।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिंडोरिया। स्वागत है आप सभी का Pyara Hindustan पर। देखिए, आपको पता है इस वक्त हम balrampur गांव में हैं। इस वक्त Rahul Gandhi जो हैं Jammu and Kashmir के एक मंदिर में गए हैं, जहां पर वो माथा टेक रहे हैं, पूजा अर्चना कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको ये बात याद दिला दूं, 2014 में उनका एक बयान काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था, जब उन्होंने बोला था कि जो लोग मंदिर जाते हैं वो ही लड़कियां छेड़ते हैं। तो अब सवाल यहाँ पर ये उठ रहा है कि Rahul Gandhi मंदिर क्या करने चले गए हैं, तो इसी पर हम बात करेंगे। काफी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं। सर, सबसे पहले अपना नाम बता दीजिए।
मेरा नाम शिव कुमार द्विवेदी है।
अच्छा, तो आप balrampur से ही हैं?
जी हाँ, मैं balrampur से हूँ।
Rahul Gandhi जिस तरीके के बयानबाजी करते हैं कि मंदिर जाने वाले लोग ही लड़कियां छेड़ते हैं, अब मंदिर क्या करने चले गए हैं वो?
देखिए, पहली बात तो Rahul Gandhi जी के बयानों को गंभीरता से या देश लेता है, यही सुन के बड़ी हंसी आती है। क्योंकि Rahul Gandhi जी के एक बयान तो ऐसे थे नहीं, बहुत से ऐसे बयान रहे जहाँ तक वो अपने आप को कभी कहते हैं कि हिंदू लड़कियां छेड़ते हैं, फिर वो ये भी बताने का प्रयास करते हैं कि मैं जनेऊधारी हिंदू हूँ। भाई सच्चाई यह है कि जनेऊ तो मेरे पास भी, मैं द्विवेदी हूँ और मेरे जनेऊ की मुझसे कोई नहीं पूछता कि आप जनेऊ पहनते कि नहीं पहनते। मैंने पूरे भारतवर्ष का, पूरी दुनिया के पहला ब्राह्मण ऐसा देखा जो तथाकथित ब्राह्मण है, जो पहली बार जनेऊ डाल करके चलता है। समझिए आप, हमें कभी जनेऊ दिखाने की आवश्यकता नहीं पड़ती, द्विवेदी नाम बताते ही लोग जान जाते हैं ये ब्राह्मण है। और पहली बार मैंने, मैं चूंकि मैं ब्राह्मण हूँ और मुझे पता है कि हम लोग दिति और माँ माँ कश्यप ऋषि और दिति के, दिति और दिति के पुत्रों की संतानें हैं हम लोग, ठीक है। और उन्हीं से आने के बाद जब कभी कभी लोगों से जब शादी विवाह में गोत्र पूछे जाते हैं मैम, तो ये होता है कि जब उनको गोत्र अपना नहीं पता होता तो हम कश्यप गोत्र बता देते हैं, यानी कश्यप सभी के माता पिता थे। लेकिन ये दत्तात्रेय गोत्र तो सिर्फ Rahul Gandhi और Congress पार्टी की sonia gandhi बता सकती हैं और कोई नहीं बता सकता है। ये दत्तात्रेय गोत्र उनके लिए कहाँ से आया, कैसे आया, कैसे उन्होंने दत्तात्रेय गोत्र की चर्चा करी, ये बड़ी अजीब बात है। दूसरी बात, ये Rahul Gandhi वही है ना जिन्होंने मुस्लिम ब्रदरहुड की तुलना भारत के आरएसएस से करी थी। मुस्लिम ब्रदरहुड वो है जिसने लीबिया में गद्दाफी को उतारा था और उसके बाद में उसी के लोगों ने, गद्दाफी ने एक वहां पर जब गद्दाफी को उतारा गया, मुस्लिम ब्रदरहुड जो एक कट्टरपंथी मुस्लिम संगठन है, वो ये कहता है कि जब उसके यहाँ अगर किसी महिला का इंतकाल हो जाता है तो वो आफ्टर मतलब इंतकाल के बाद भी अगर अपनी पत्नी के साथ सहवास करना चाहे तो अड़तालीस घंटे तक कर सकता है। तो ये तो उसके समर्थक हैं Rahul Gandhi जी। और ये Rahul Gandhi जी वही है, हमेशा आपने देखा होगा जब एलएसी पे हमारे यहाँ चर्चा हो रही थी और एलएसी पे जब भारत और चाइना की सेना आमने सामने खड़ी हो गई थी, तो ये वही Rahul Gandhi है जो देश के युवाओं से कह रहे थे, जनरल पनाग का आपने लेख देखा होगा जिसको इन्होंने ट्वीट किया था और कहा था जनरल पनाग का लेख पढ़िए, ये वही जनरल पनाग हैं जो गुल पनाग के पिता हैं और गुल पनाग के पिता आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता हैं। आज Rahul Gandhi जी के पास बौद्धिक क्षमता इतनी कम हो गई कि उन्हें जनरल पनाग के उस लेख को बताना पड़ा जिसमें लिखा था the Indian, the Indian finger under the Chinese boot. अब ये बहुत बड़ी बात है कि Indian finger under the Chinese boot, यानी भारत की सेना को बार बार लांछित करना, भारत की सेना का अपमान करना, और एक बार तो नहीं हुआ, खून की दलाली वाला भी इनका एक मामला था जिसमें उन्होंने कहा था खून की दलाली हो रही है। दूसरी बात, सर्जिकल स्ट्राइक को फर्जिकल स्ट्राइक बताना। मैं पूछता हूं, जिस, जिस दल के बड़े नेताओं को एक बैठक करनी पड़ती है जिसमें पाकिस्तान के उच्चायुक्त को बुलाना पड़ता है, मनमोहन सिंह का घर उसका आवास बताया जाता है, और जो मणिशंकर की टीम जाके पाकिस्तान के लोगों से कहती है साहब भारत ने मोदी को हटाना है, तो उनसे, और जो आज वो गए थे खीरा भवानी मंदिर जहां पर उन्होंने दूध का जलाभिषेक किया है, उनकी बहन भी नौटंकी आजकल पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर कर रही हैं, आ करके कभी वो रुद्राक्ष बांधती हैं, कभी कुछ बांधती हैं। लेकिन बड़ी अजीब बात है, इतनी प्रेम आपको अगर हिंदुओं से है तो सीए का जब प्रोटेस्ट हो रहा था, जब बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, अभी, अभी पाकिस्तान की दुर्घटना कल ही आपने देखी है जिसमें हिंदू मंदिरों को तोड़ा गया है। आज बांग्लादेश में आपने परसों परसों घटना सुनी कि बांग्लादेश में हिंदू मंदिरों को तोड़ा गया। वहां का हिंदू अगर भारत में जब आना चाहता है तो आप क्या कहते हो साहब कि सीए का प्रोटेस्ट करेंगे। आप एक भी ऐसे व्यक्ति के घर नहीं गए, आप सीए के प्रोटेस्टर के साथ आपकी बहन बैठी हुई थी, मणिशंकर अय्यर कह रहे थे बाहर निकलो, sonia gandhi कह रही थी हिंसा करो, और उसी का नतीजा आया फरवरी 2021 के समय 20 में जब बम्पर दंगे हुए थे पूरे क्या नाम है दिल्ली के अंदर, वो दंगे भी तो आप ही ने कराए, वो किसके खाते में जाएंगे आप बताइए। तो ये दंगाई पार्टी है, चूंकि भारत के इतिहास में जब दंगों का इतिहास आप देखेंगे तो Congress पार्टी के पूर्वजों ने, Congress पार्टी के जो Rahul Gandhi के पूर्वजों ने, Congress पार्टी के पूर्वज नहीं कह सकता, जो Congress पार्टी में तो बड़े विद्वान लोग रहे, मदन मोहन मालवीय जो कि 4 बार भारतीय राष्ट्रीय Congress के अध्यक्ष रहे, उसके बाद में महर्षि अरबिंदो उसके अध्यक्ष रहे, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष बनने के बाद उन्हें जबरन हटाया गया। तो Congress पार्टी का इतिहास अगर देखा जाए तो अच्छे लोग थे, मालवीय थे, गोपाल कृष्ण गोखले थे, लाल बाल पाल थे, बहुत से अच्छे लोग थे। लेकिन नेहरू गांधी परिवार जो रहा उसने उसको धूमिल करने का प्रयास किया, व्यापक पैमाने धूमिल करने का प्रयास किया, और उनके यहाँ एक बार इस भारत की आत्मा को हतांत नहीं किया गया। आप सीए का प्रोटेस्ट देख लीजिए, अभी आपने देखा होगा कि सीए का प्रोटेस्ट जब उत्तर प्रदेश के अंदर हुआ, चूंकि आप उत्तर प्रदेश के चैनल है मुझे लगता है, और जब उत्तर प्रदेश में प्रोटेस्ट हुआ था तो 19 दिसंबर 2019 को सीए का प्रोटेस्ट किया गया, किया गया ना। हजरतगंज में जो परिवर्तन चौक है वहां से जब पूरी सेना जा रही थी तो क्या हो रहा था, तो वहां पर जब वो ये उपद्रवी थे, जिसमें कि आपको बताना चाहूँगा ये पहला 19 दिसंबर 2019 को जो सीए के प्रोटेस्ट में आंदोलन हुआ, पहली बार ऐसा हुआ कि किसी भी राजनीतिक दल के झंडे के तले नहीं हुआ, वो आंदोलन स्वतः स्फूर्त इस देश के मुसलमानों ने किया और मुसलमानों ने किया।
जो भारत को तोड़ना चाहते थे, भारत को समाप्त करना चाहते थे और योगी के प्रदेश को दंगा प्रदेश बनाना चाहते थे। और उसमें जो इंस्ट्रक्शन आ रहे थे वो उधमपुर जाधवपुर यूनिवर्सिटी के थे, साथ में जेएनयू के लोग थे, अलीगढ़ के थे, जामिया मिलिया के लोग थे। जो लड़के लड़कियां नई उम्र के थे वो इंग्लिश में इंस्ट्रक्शन दे रहे थे, प्लीज गो there here, ये क्या हो रहा था। और इस पूरे के पूरे सैंतीस जिलों में दंगे को रोकने का जो सबसे अद्भुत काम किया वो Yogi Adityanath जी की सरकार ने किया। उसके बाद Yogi Adityanath जी ने जब उन पर कार्रवाई की और दंगा निरोधक कानून के माध्यम से उनसे वसूली करने का प्रयास किया गया तो आप दंग रह जाएंगी कि उनके जो गोलियों से मरे थे वो दंगाई, उनके घर पे कौन गया था? ये Rahul Gandhi की बहन गई थी भाई, दूसरा कोई नहीं गया था। आप बताइए, हाथरस का उसके बाद एक स्कैंडल आया, ये Rahul Gandhi की बहन दौड़ते दौड़ते चली आई। मैं पूछता हूं, balrampur में एक लड़की के साथ बलात्कार हुआ था जिसको सभी चैनलों ने दिखाया था, क्यों नहीं आई? क्योंकि यहाँ पर रेपिस्ट जो था था। तो ये रेपिस्ट को भी ये देखती है कि कि कोई अन्य जाति का है, ब्राह्मण लड़की के साथ बलात्कार होगा आप कभी नजर नहीं आओगे, किसी अन्य जाति के साथ होगा नजर नहीं आओगे, लेकिन मुसलमान के साथ अगर बलात्कार होता, उसके साथ कोई घटना होती तो ये बड़ी घटना कहलाते हैं आप। तो Rahul Gandhi जी के बयान अभी Kheer Bhawani मंदिर गए, आपने दो हज़ार सत्रह में भी देखा था, इन्होंने बहुत मंदिरों के दर्शन किए थे, सोमनाथ तक गए थे, सोमनाथ के बाद। लेकिन अब देश की जनता जान चुकी है कि ये भेड़िए हैं, ये खाल पहने हुए हैं और ये भारत के हिंदुओं के साथ इनका कोई लेना देना नहीं है।